नमस्कार। आदर्श शिक्षण समिति के विद्या मंदिरों में पढ़ने वाले भैया बहनों का स्वागत। आज हम कक्षा नवमी के मोमेंट नामक पुस्तक के the lost child first lesson के थर्ड भाग में अध्ययन करेंगे। पिछले दो भागों में हमने पढ़ा कि बालक, एक बालक है जो अपने माता पिता के साथ मेले में जाता है और रास्ते में वह भिन्न भिन्न प्रकार की चीज़ों को देखकर उनकी ओर आकर्षित होता है और खुश होता है। अब हम आगे थर्ड पार्ट में देखेंगे कि वह मेले में जाकर उन और कौन कौन सी चीज़ों से आकर्षित होता है। उससे पहले हम यहाँ कुछ मीनिंग दिए हुए इन्हें पढ़ लेते हैं, इन्हें आपको कॉपी में करना है। गार्लैंड गार्लैंड यानी माला। ले हिप्ड, ले का अर्थ होता है पड़े होना, हिप्ड यानी ढेर में, ढेर में पड़े होना। ओवरवेलमिंग, ओवरवेलमिंग का अर्थ होता है अत्यधिक तीव्र इच्छा, बहुत ज़्यादा इच्छा होती है तो उसे ओवरवेलमिंग बोलते हैं। फर्दर यानी कुछ दूर। फॉरबिडन वर्जित, जो काम करने को मना करे उसे बोलते हैं वर्जित। कर्स रूखा, असभ्य। प्रोसीडेड आगे बढ़ गया। डीजी, डीजी यानी सर चकराना, चक्कर से आक्रांत हो जाना। फेरेंस क्रोध। इंटेंटली यानी संकल्प पूर्वक, अंदर से मन से संकल्प कर लेना उसको बोलते हैं इंटेंटली। टर्बन यानी साफा, पगड़ी जो सर पर बांधते हैं उसे बोलते हैं। As they near the village, the child could see many other footpaths full of throngs converging to the whirlpool of the fair, and felt at once repelled and fascinated by the confusion of the world he was entering. जब वे गांव के समीप पहुंचे, बालक ने कई दूसरी पगडंडियां देखी जो मेले में जाने वाले लोगों से भरी हुई थी, यानी उस पर लोग आ जा रहे थे। जो मेले के बिल्कुल केंद्र में मेला था, वहाँ झूला था। And felt at once repelled and fascinated, और वह उससे आकर्षित और विकर्षित हो रहा था। By the confusion of the world he was entering, अब वह इस कन्फ्यूज़न वाली दुनिया में प्रवेश कर रहा था। अब रिपेल्ड और फैसिनेटेड ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट शब्द है। रिपेल्ड यानी विकर्षित होना, क्योंकि वह जानता था कि उसके माता पिता उसे झूले में नहीं झुलाएंगे, और फैसिनेटेड यानी आकर्षित होना, वह झूले को देखकर आकर्षित हो रहा था क्योंकि बच्चों का झूला प्रिय होता है। वर्लपूल यानी झूला।
A sweetmeat seller hawked gulab jamun, rasgulla, barfi, jalebi at the corner of the entrance and a crowd pressed round his counter at the foot of an architecture of many coloured sweets decorated with leaves of silver and gold. The child stared open-eyed and his mouth watered for the barfi that was his favourite sweet. I want that barfi, he slowly murmured. प्रवेश द्वार के कोने में से एक मिठाई बेचने वाला आवाज़ लगा रहा था, गुलाब जामुन, रसगुल्ला, बर्फ़ी, जलेबी और उसकी दुकान पर सोने चांदी के वर्कों से सुसज्जित अनेक मिठाइयाँ, मिठाइयों की बिल्डिंगें बनी हुई थी। बिल्डिंगें का अर्थ है आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर का अर्थ होता है कि एक विशेष तरह से जमाई हुई, जैसे मिठाइयाँ जमाई हुई होती है ऊँची नीची इस तरह से। ऑफ मैनी कलर यानी वह कई रंगों की थी और वे जमाई हुई थी विशेष प्रकार से। और उसके उस काउंटर के चारों ओर भीड़ लगी हुई थी। बालक ने ललचाई हुई आँखों से देखा और उसके मुँह में पानी भर आया, जो कि उसकी मनपसंद मिठाई थी बर्फ़ी। मुझे वह बर्फ़ी चाहिए, वह धीरे से फुसफुसाया। मर्मर्ड का अर्थ होता है फुसफुसाना, स्लोली यानी धीरे से। अब इसका स्लोली का अपोजिट क्या होता है? Fastly. But he half knew knew as he begged that his plea would not be heeded because his parents would say he was greedy. So without waiting for an answer he moved on. लेकिन वह इतना तो जानता ही था कि उसके इस निवेदन पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। प्ली का अर्थ होता है निवेदन, बेग्ड यानी मांगना या प्रार्थना करना, हीडेड यानी अटेंशन ध्यान देना। उसके इस निवेदन पर ध्यान नहीं दिया जाएगा क्योंकि उसके माता पिता उसे कहेंगे कि वह लालची है। इसलिए बिना उत्तर की प्रतीक्षा किए वह आगे बढ़ गया। मूव यानी आगे बढ़ना। A flower seller hawked a garland of gulmohar, a garland of gulmohar. The child seemed irresistibly drawn. He went towards the basket where the flowers lay heaped and half murmured, I want that garland.
एक फूल बेचने वाले ने आवाज़ लगाई, गुलमोहर की एक माला, गुलमोहर की एक माला। इन फूलों में बहुत अधिक आकर्षित होकर वह टोकरी की तरफ गया जहाँ फूल का एक ढेर रखा हुआ था और वह हल्के से जाकर फुसफुसाया, मर्मर्ड यानी फुसफुसाना, I want that garland, मुझे यह माला चाहिए। But he knew that his parents would refuse to buy him those flowers because they would say that they were cheap. So without waiting for an answer he moved on. लेकिन वह भली भांति जानता था कि उसके माता पिता उसको यह फूल खरीद कर नहीं देंगे, इसलिए वे और वह कहेंगे कि यह एक सामान्य है, इसलिए उत्तर की प्रतीक्षा किए बिना ही वह आगे बढ़ गया। यहाँ पर चीप, चीप शब्द आया, चीप यानी हल्का भी होता है, चीप यानी सामान्य भी होता है। A man stood holding a pole with yellow, red, green and purple balloons flying from it. The child was simply carried away by the rainbow glory of their silken colors and he was filled with an overwhelming. Overwhelming का अर्थ होता है अ वेरी स्ट्रॉन्ग इमोशन, यानी बहुत ज़्यादा तीव्र इच्छा होना, desire to possess them all. एक व्यक्ति बांस लिए हुए खड़ा था जिस पर पीले, लाल, हरे और बैंगनी कलर के गुब्बारे उड़ रहे थे। बच्चा स्वाभाविक रूप से उन रेशमी रंगों की और इन जो कि उसे इंद्रधनुषी लग रहे थे आकर्षित हो गया और वह उन सबको पाने के लिए अत्यधिक उसमें इच्छा हो गई। लेकिन वह अच्छी तरह से जानता था कि उसके माता पिता, अब यहाँ desire to possess them all यानी उसमें बहुत अधिक ज़्यादा इच्छा पैदा हो गई। But he he well knew his parents would never buy him the balloons because they would say he was too old to play with such toys. So he walked on further. क्योंकि वह भली भांति जानता था कि उसके माता पिता उसको गुब्बारे खरीद कर नहीं देंगे, क्योंकि वे कहेंगे कि वह इन्हें खेलने के लिए अब बड़ा हो गया है। So he walked on further, इसलिए वह आगे बढ़ गया।
अभी हमने तीन भाग, तीसरे भाग के कुछ पैराग्राफ की रीडिंग लगाई। अब कुछ क्वेश्चन आपके गृह कार्य के लिए यहाँ दिए जा रहे हैं, जिसे आपको अपनी कॉपी में करना है। When the child wanted toy that was what was reaction of his father. जब लड़का खिलौने चाहता था तो उसके पिताजी का क्या रिएक्शन था? How many sweets were on the shop, write the names. दुकान में कितने प्रकार की स्वीट थी, उनके नाम दीजिए, नाम लिखिए। What did a flower seller hawk? Flower seller क्या आवाज़, फ्लावर सेलर ने क्या आवाज़ लगाई? What did a man has on pole? Pole के ऊपर व्यक्ति के पास क्या था? अब इन प्रश्नों के उत्तर आपको इन पैराग्राफ में से करने हैं।